एलो गाईज वेलकम टू माई चैनल सो आपने मेरी लास्ट वीडियो में देखा होगा कि मैं आई हूई हूँ जैपुर ऐसे तो मैं दो तीन बार पहले भी जैपुर आई हूई हूँ बट मैंने बिल्ला मंदिर पहले नहीं देखा था तो मैं अपने दोस्तों के साथ आई थी कि ऐसी हमने प्लान बना कि चलिए बिल्ला मंदिर देखा जाए सुना तो काफी था इसके बारे में जल्दी जल्दी में हम पहुचे और हमने बहुत जल्दी से दर्शन करें अपितने बंदो ता है ये मंदिर चार बज़ और सुबे बंदे रहें गानों पर बंदो जाएगा सुब तो इस नों खुलेगा नों चार तरफ इपरी टीए ये वहाँ बगा रहे हैं बोल रहें जाओ अब टाइम हो गया है चीग है अपने घर पहुचे जीदा में आपी पहुचेंगे और ये बहुत कोपरेटिव हैं इन्होंने हमें फोस्क्राइब करने दिया है क्योंकि तो इस नोट अलाउंड आउंड आई भी आई है तो हमने दर्शन तो कर लिए बट अगर आप यहां आना चाहते हैं तो मॉनिंग में टाइम से आएं बिकोज मंदिर जो ह पहले ये बताईए कि क्या आप जैपूर आई हैं और जैपूर आई हैं तो जैपूर में आप कहां कहां गूमें हैं मैं जैपूर में नागरफूर गई हूँ हूँ एक जलमहल में पहले देखा हुआ है और दो ती जनका और गई हूँ क्या आपने जलमहल देखा है तो हम हो हो गए रवाना जल महल के लिए चलते हैं और आपको भी दिखाते हैं तो अब हम आ गए हैं जल महल के नजारे और इन नजारों का लुफ्ट उठाइए हमें और हमारे दोस्तों के संग और मज़ा करें जल महल नाइट में आई थी तो अगर आपको जल महल अच्छे से देखना आए तो नाइट में आए और वहां पर हमें दो बच्चे मिले जिन्होंने हमें जादू दिखाया तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे उन लोगों ने हमें पागल बनाया गाइस इस वक्त अभी हम लोग है जल मैल की तरफ और हमारे साथ कुछ चोटे चोटे बच्चे हैं लोकलाइट से यहां के और यह हमें जादू दिखाने वाला है माजिक दिखा रहा है यह जादू वाला है जादू वाला है है जादू वाला हो जो दि कुछ पनाया तो बनाया जो दोते नीन आनुकियां नीन आर्जीट पे नहीं सरफ पोल जादू अरिगी नहीं को हमारे उन्ह तकी कि सब्सकंटधी है जा लूटे हम जरीसे चन्डा करेत्विक रिम आसल्सरा करणीश्ट करणीश्ट है जादा अपना जादूत का नजारा आपको दिखा रहा है वहां गायब कर दिया आपने आपने सबस्का था घुलू में कहो चिकार को सबस्काद पार प्हाb